अक्षे और सलमान दोनों ही बॉल्ब इंडेस्टी के जाने वाने सुपरस्टारों में से एक हैं और इन दोनों सुपरस्टारों की फिल्म इंडेस्टी में तगड़ी फैन फॉल्यूम भी मानी जाती हैं फिलाल ये दोनों सुपरस्टार अपनी आने वाली फिल्मों को लेकर सुर्ख्यों में च्छायों है और कहा जा रहा है कि अक्षे के साथ सल्मान खान का जबरदस क्लाइश होने वाला है जिसके आपसे भी जानते है कि करोना की कहर के वज़े से रोहिश शक्री ने अपनी फिल्म शुर्वनसी की रिलीज डेट को पोस्ट पॉन कर दिया है फिल्म 24 मार्च को रिलीज होने वाली थे लिकिन इसे आगे बढ़ा दिया गया है फिल्म इस फिल्म की रिलीज डेट की घोशना नहीं की गई थे लेकिन अफ़ाओं की माने तो बताय जा रहते है कि शुर्वनसी को साल 2020 के एड के मर्क्यों पर रिलीज किया जाएगा और सल्मान खान की फिल्म रादी के साथ इस फिल्म का क्लैश होगा लेकिन अब ताजा रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान खान और रक्षे के लीज ये क्लैश नहीं किया जाएगा रिपोर्ट्स के अनुसार बताये गया है कि करोना का परभाव खतम होते ही जैसे सिनेमा गरे में वापस शुरू किया जाएगा कुछी दिनों में शुरूलसी को भी रिलीस कर देने की प्लैनिक की जारी है फिल्म के निर्माता निर्देशक ईद का धिजार नहीं करेंगे रोही शिटि इस फिल्म को जल्द से ही जल्दी रिलीस करना चाहते हैं जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि करोना के वरजे से सरकार ने सभी सिनेमा घुरों को 31 मार्ट तक के लिए बंद रखा है साथी सभी फिल्मों और पीवी शोस की शूटिंग भी रोप दी गई है फिलाल देश में सभी को अपने घरों में रहने के अपील की गई है पर ऐसमें रोही शेटी ने अपने फिल्म सिर्वशी की रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया है फिलाल इस फिल्म की रिलीज डेट तो सामें नहीं आपाई है लेकिन कहा जा रहा कि क्रोना वाइरस का कहर खतम होते ही जैसे सिनेमा घर खुलेंगे वैसे ही अक्षिकुमार की ये मच अविड़ेट फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हो जाएगी वही दूसरी और सल्मान खान की फिल्म राधे के साथ इस फिल्म का क्लैश नहीं होगा हाला कि फिल्म की कहानी में थोड़े बहुत बगला होंगे जिस फिल्म में सल्मान खान के साथ दीशा पार्णी रदी पुड़ा जैकि शुरुब जैसे बड़े कलाकार फिल्म में अपना बैटिन परफॉमस देते हुए नजर आएंगे परफु देवा की निर्डेशन में बन रही इस फिल्म में जबरदस एक्शन सीन सल्मान खान के हमें देखने को मिलने वाले हैं बॉल्यूड एक्टर वरुन धवन इस समय अपनी आने वाली फिल्म कुली नंबर वन को लेकर खूर सुर्खियों में चाहे हुए फिलाल इस फिल्म की शूटिंग जोरो सोरो से चल रही है और इस फिल्म को एक मई 2020 को रिलिस किया जाना है लेकिन ऐसे में वरुन धवन की अगली फिल्म का भी ऐलान होता दिखाई दे रहा है बताना चाहेंगे सूपरस्टार वरुन धवन काफी समय से धमागेदार फिल्म में देते चले आ रहे हैं और इस समय फिल्म कुली नंबर वन के रिमे को लेकर काफी यदा चर्चाओं में हैं खबरों की माने तो वरुन धवन की इस फिल्म का नाम 21 होने वाला है और इस फिल्म में वरुन धवन अरुन खेतरपाल का किर्दार निभाते हुए नेजर आने वाले हैं और इसमें वो एक रियल लाइफ किर्दार निभाने वाले हैं यानि एक रियल कहानी पर बेस्ट होने व जिसके लिए उनके फैंस भी काफी एदर एक्साइटर चल रहे हैं। जानकरी के लिए बताना चाहिए कि वरून धवन बॉलबुड के एक ऐसे बनेता हैं जो हमेशा से ही काफी एदर चर्चाओं में रहते हैं। उनके पिछले इस फैल्म बॉक्स इस पर सूपर डूपर हिर्च साबित हुई थी और इस समय कुली नंबर वन के रिमेक को लेकर वरून धवन काफी ज़्यादा चर्चाओं में चल रहे हैं। इसे में अब उनकी अगली फिल्म 21 को भी लेकर खूल सुर्चाओं चाही हुई हैं। जिस फिल्म में वो एक रियल कहानी पर नजर आने वाले हैं।